हामीरपुर्जिला में ऑनलाइन ठगी और पैसे दुगना करने के लालच की मामलों में दिनो दिन भ्रौतरीक हो रही है जिसके चलते लाख रुपे का चूना लोगों को लग रहा है ताजा मामले में पुलिस थाना बड़सर के तहत एक बेक्ती से बीमे के नाम पर 14,55,000 की ठगी का मामला सामने आया है पीडित बेक्ती ने ठगी का पता चलने पे बाद पुलिस थाना बडसर में इसकी शिकाइद की है जिस पे बाद पुलिस ने भी चानविन शुरू कर दी है जानकारी के उनसार उपमंडर बडसर की लोहारली पंचाइद के बुठान गाव निवासी शिव कुमार सपुत्र इंदर सिंग के साथ बीमे के नाम पर ये ठगी का मामला दर्ज हुआ है पीडित के अनसार बीमा कंपनी ने मैचुर्टी के समय जमा की गे राशी के करीब दोगना राशी मिलने का हवाला दिया था इस पर पीडित ने बर्ष्ट 2014 में कंपनी में अपने पैसे निवेश कर दिये अब जब की मैचुर्टी का समय पूरा हो गया है तो उसे कंपनी ने कोई भी रुपे नहीं दिये उल्टा जब उसने कंपनी के अधिकारी से बाद की तो 3 लाक रुपे और सेक्योर्टी के रूप में जमा करवाने को कहा गया 11 माच को शाम करीब 5 वजे कंपनी अधिकारी का फोन आता है और जिसमें कहा जाता है कि आज पैसे निकलाने का अंतिम दिन है अगर आज पैसे निकालने जाते हैं तो ये पैसे शेर मार्केट में लगा दिये जाएंगे और उन्हें नहीं मिलेंगे शिप कुमार का कहना है कि कंप्री ने लालच दिया था कि पॉल्सी का समय पूरा होने पर करीब 30 लाख रुपे का भुकतान किया जाएगा लेकिन अब कंप्री ने भुकतान नहीं किया है जबकि पीडित को कुल 14,55,386 रुपे का चुना लग गया है हमीरपूर एसपी अरजी सेन ने बताया कि पुलिस ने शिप कुमार की शिकाईत के धार पर मामला दर्च कर लिया है और लाख रुपे की ठगी की मामले की चान बिन की जा रही है